This is Sandeep and welcome to my channel Only Study आज हम करेंगे 23 से 30 अपरिल तक के जितने भी क्रंट अफेर्ट्स हैं उनको फटाफट ये हमारा चौथा वीडियो है इस महीने के सारे क्रंट अफेर्ट्स मैंने कबर कर दिये हैं I hope आप लोगों को पसंद आ रहा होगा शुरू करने से पहले मैं आपको फिट से पोलना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर चरूर करिएगा चलिए शुरू करते हैं तो हम बात करें 22 अपरिल को मनाया गया इंटरनेशनल डे नेक्स है अपरिल के अंतिम सप्ता के अंतिम बुधवार को मनाया जाता है अड्मिनिस्ट्रेटेव प्रोफेशनल डे ठीक है तो इस बार 22 अपरिल को यह मनाया गया क्योंकि 22 अपरिल को लास्ट बीक का लास्ट बुधवार था ठीक है मतलब बुदवार तो लास्ट ही होगा लास्ट बीक में मना के जो बुदवार होता है उसमें मनाया जाता है ये next है get set go जो है ये एक प्रोग्राम सुरू किया है करनाटक ने NEED की online coaching के लिए next है G20 क्रिशी मंत्रियों की बैठकी अध्यक्सता की शाओदी अरब ने और भारत का प्रतिनितित्व किया भारत के क्रिशी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर ने ठीक है तो G20 जो है इसमें ये 19 प्लस बन का ग्रूप है 19 इसमें countries है और एक European Union है next है हुई इंडिया के नए CEO बन गए है डेविड ली तो आपने याद रखना है हुई इंडिया के CEO बने है डेविड ली next है समीर गो स्वामी का निधन हो गया वे थे एक बंगाली पत्रकार तो आपने याद रखना है समीर गो स्वामी बंगाली पत्रकार थे नेक्स है करोना मुक्त होने वाला पहला राज्य बना है गोवा और दूसरा बना है मनिपूर तो question important है कि सबसे पहले कौन सा राज्य कोरोना मुक्त हुआ तो वो है गोवा चलते हैं आगे अब बात हुई है गोवा की तो गोवा मुक्ती दिवस मनाया जाता है 19 दिसंबर को क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को पुर्तगालियों से मुक्त हुआ था गोवा next है मद्य प्रदेश में CM COVID-19 योधा कल्यान योजना के तहत 50 लाग का बीमा देने की घोशना की गई है तो MP ने जो भी ये frontline workers हैं COVID-19 के अंगेस्ट जो वर्क कर रहे हैं लोग उनके लिए 50 लाग का बीमा यानि डॉक्टर, नर्सेज, पुलिसमेन ये जो हैं frontline में जो हैं उनके लिए 50 लाग का बीमा देने की घोशना की है मद्य प्रदेश सरकार ने मद्य प्रदेश की बात करें तो इसमें Kana National Park, Madhav National Park, Bandha Gad National Park और Panha National Park ये important National Park है मद्य प्रदेश के आपने याद रखना है Next है, फीफा ने एक अभयान चलाया है Be Will Ben इसमें भारत से footwaller By Chung Bhutia को चुना गया है next है लेबनोन देश है इसमें भांग की खेती भांग की खेती को लीगल बना दिया है लेबनोन कंट्री ने आपने comment करके बताना है लेबनों कौन से कॉंटिनेट में पड़ती है गुजरात ने सुजलाम सुफलाम जल संचे अभयान शुरू किया हैं तो याद रखना है आपने सुजलाम, सुफलाम ये जो अभियान है ये जल संचिय क्या है क्योंग गर्मिया आ रही है तो जल से related question बनने के chances ज़ादा है Spain bull running festival अभी अभी cancel हो गया है Spain में ये festival मनाया जाता है जिसमें एक bull होता है और बहुत भीडवाड में छोड़ा जाता है उसको और उसके आगे लोग भागते है Spain का जो राश्ट्रिय खेल है वो bull fighting है तो आपने याद रखना है bull fighting bull से fight करोगे तो pain होगा और pain से बनता है Spain तो याद रह सकता है आपको next है तिरंगा पहल ये private नहीं है rapid है rapid screening शुरू की है केरला ने rapid screening इसकी COVID-19 की इसमें क्या है एक गाड़ी है जिसके उपर तिरंगा है तिरंगा मतलब draw किया गया है इसके उपर इसमें एक camera लगा है बाहर और एक microphone लगा है एक अंदर एक बाहर जिससे अंदर मैं बैठे अधिकारी बाहर बात करेंगे बाहर एक speaker लगा है जिसके through अब आज जाएगी जो patient जिसकी screening हो रही है उसके पास वो जबाब देगा जो बाहर microphone लगा है उससे एक thermometer भी लगाया गया है जिससे temperature जो है चेक होगा लेकिन ये मुह में डालने वाला thermometer नहीं है ठीक है चलते हैं आगे तो यहाँ पे है 23 अपरिल को मनाया गया विस्व पुस्तक और copyright day और साथ में 23 अपरिल को English Language Day भी मनाया जाता है तो आपने दोनों को ध्यान में रखना है World Book and Copyright Day and English Language Day ये दोनों मनाये गये हैं 23 अपरिल को नेक्स हैं BRO Border Road Organization इसने बनाया है रावी नदी पर पंजाब में कसवाल एंक्लेव को भारत के दूसरे हिस्सों से जोडने के लिए एक permanent pull pull यहाँ पे पहले भी होता था लेकिन वो temporary pull होता था और हमेशा जब बाढ़ आती थी तो ये pull जो था गिर जाता था और इसका जो कसवाल एंक्लेव है इसका connection तूट जाता था भारत के बाकी हिस्सों से तो आपने ध्यान रखना है बियारो ने ये pull बनाया है पंजाब में कसवाल एंक्लेव को दूसरे हिस्सों से जोडने के लिए next है इरान ने अपना पहला send नूर लाँच किया है तो नूर जो है पहला है इरान का तो आपने याद रखना है क्या है ये send ने उपगर ने थाइलेंड में leather bag कच हुए के घोंसले पाये गए है अभी अभी देखो lockdown है तो ये जो कच हुए है जो इनको पहले थाइलेंड ने extinct घोशित कर दिया था मतलब लुप्त घोशित कर दिया था लेकिन अभी lockdown के दिनों में ये शायद ये परजातिया फिट से बाहर आई है शायद कुछ बच गई थी तो अभी अभी ये थाइलेंड के स्मुद्री दट पर मिले हैं नेक्स है इंटरनेशनल मोटर साइकल मैनुफेक्ट्रिंग एस्सोशियेशन इसको IMMA बोलते है इसका नया अधेक्स चुना गया है राकेश कुमार को तो आपने ध्यान रखना है न इसमें अगर आपके पास कोई स्टडी मैटीरियल है तो आप इसको दे सकते हैं दान कर सकते हैं MHRD की साइड पे विद्यदान 2.0 कारिकरम के अंतरगत नेक्स है PCS नहीं है TCS है TCS में इसराइल में पहला पूरण डिजिटल बैंक लांच करने की घोशना की है तो ध्यान DC और BP Digital Crunces ये लांच की है चाइना ने तो आपने ध्यान रखना है DC और BP क्या है Digital Crunces है और इनको लांच किया है चाइना नेक्स है नेपाल नेपाल को भारत ने भेजी है तेस्टन दवाईया जिसमें Paracetamol, Chloroquine ये जो है भेजी गई है नेक्स है World Press Freedom Index जो है अभी अभी इसमें भारत की रैंकिंग रही है 142 भारत को हुआ है दो स्थान का नुकसान पहले रैंकिंग 140 थी इसमें नंबर वन पे रहा है नार्वे और लास्ट में रहा है उत्तर कोरिया आपको पता है बहाँ पे प्रेस को विल्कुल भी फ्रीडम नहीं है ये 180 ही देस हैं इसमें कन कंट्रीज की रैंकिंग की जाती है नेक्स है पंचाइती राज दिवस मनाया गया 24 एपरिल को ध्यान रखना है आपने अंसर देना है आपने कब से शुरू हुआ है नेक्स है संपर्क दीदी आप ये की है उत्राखंडने लांच और ये है छात्रों के लिए नेक्स है पुल पुलवामा ये है कोरोना पुलवामा जिला बना है जम्मू एंड कश्मीर में पहला कोरोना मुक्त जिला अंबुबाची मेला ये मनाया जाता है असम में लेकिन इस साल नहीं मनाया जाएगा रद कर दिया गया है कोविड-19 के चलते नेक्स है रंगमंच निर्देशी का थी एक उशा गांगुली नाम था जिनका हो गया है अभी अभी निधन तो आपने ध्यान रखना है उशा गांगुली एक रंगमंच निर्देशी का थी ये बहुत important question है very very important अली रेजा फिरोज ये जो है इन्होंने वेटर नहीं है ये blitz है blitz blitz होता है एक chess game है ठीक है तो इसम world cup चल रहा है और इसमें Magnus Carlson को हरा दिया है अली रेजा फिरोज ने important इसलिए बन जाता है question ये कि Magnus Carlson जो थे ये champion थे काफी सानों से और इनको मात्र 16 साल के इरान के 17 प्लियर अली रेजा फिरोज ने हरा दिया है तो आपने इसको ध्यान रखना है very very important question है M.H.R.D. ने My Book My Friend अव्यान लाँच किया है My Book My Friend अव्यान किसका है M.H.R.D. का M.H.R.D. की full form है Ministry of Human Resources Development Next है भारत की पहली COVID-19 Sample Collection App का शुबारम रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग ने किया तो राजनाथ सिंग याद रखना है आपने हमारे रक्षा मंत्री है और इन्होंने COVID-19 पहली COVID-19 Sample Collection App इसको शुरू किया है इस एप को बनाया है DRDO और ESIC Medical College हैदराबाद ने मिलकर चलते हैं आगे तो यहाँ पर बात हुई है खोंग जों दिवस की खोंग जों दिवस जो है यह मनाया जाता है मनिपुर में किसलिए आंगल नहीं है आंगल है अंग्रेज और मनिपुर युद हुआ था जिसमें जो शहीद हुए थे उनको सरद्धाजली देने के लिए हर साल यह दिवस मनाया जाता है तो आपने ध्यान रखना है खोंग जोंग दिवस का संबंध है मनिपूर राज्य से नेक्स है UNODC ने लॉकडाउन सीरीज का सुवारम किया है UNODC की फुल फॉर्म है UNODC इसकी फुल फॉर्म है United Nation Office on Drugs and Crime नेक्स है चीन ने डव्ली एचो को 30 मिलियन अमेरिकन डॉलर की घोशा की है देने की देखिए अभी अभी आपको पता होगा Donald Trump ने COVID-19 में WHO के अच्छे से काम ना करने के की वज़ा से इनकी जो ग्रांड थी जो अमेरिका देता था उसको रोक दिया है तो चाइना ने बोला है कि हम आपको 30 मिलियन डॉलर अमेरिकन डॉलर देंगे नेक्स्ट है जमू और कस्मीर में सर्वदा सर्व सर्वदा सीनियर्ज इनिशियेटिव हल्पलाइन सेवा का शुवारंब किया गया है तो आपको याद रखना है सर्वदा seniors initiative helpline इसको शुरू किया गया है J&K में J&K एक UT है अभी अभी एक UT बन गया है ये राज्य नहीं है भारतिय उच्छा योग ने ब्यापार संबर्धन पर मंगला देश में बिविन बिविन नहीं है ये ये है बिविन नहीं है नेक्स है SpaceX 16 शर्टलिंग उपर गया लॉच किये है SpaceX ने ये क्यों लॉच किये गये है ये दुनिया के हर कोने में इंटरनेट उपलब्द करवाने के लिए लॉच किये गये है नेक्स है World Bank ने हिमाचर प्रदेश को रोड ट्रांस्पोर्ट प्लान के लिए 82 मिलियन अमेरिकन डॉलर रिंड देने की घोशना की है नेक्स है बिश्प टी का करन सब्ता मनाया गया 24 से 30 अपरिल तक ठीक है तो आपने ध्यान रखना है इसका कि इसकी थीम क्या थी ये थी बिश्प टी का करन सब्ता नेक्स है नेक्स है केरला ने रोगियों की सेवा के लिए एक रोबोट जिसका नाम है कर्मी रोबोट तो ये तैनात किया है तो ध्यानक नहीं आपने कर्मी रोबोट क्या है रोगियों की सेवा के लिए रोबोट किसका केरल का next है RBI ने mutual fund कंपनियों को पचास हजार करोड रोबे देने की घोशना की है क्यों की है अभी-अभी mutual fund कंपनियां जो है इनको इनमें investment कम हो रहा था तो liquidity की जो समस्या थी उसको दूर करने के लिए RBI ने घोशना की है पचास कराड रोब पचास हजार करोड रोबे देने की अभी-अभी मैंने question पूछा था RBI की सापना कब हुई थी तो ये हुई थी 1 अप्रेल 1935 को next है UNCAT UNCAT इसका विकास सील देशों के एक ट्रिलियन डॉलर से अधिक के रिन को माफ करने की घोशना कर दी है UNCTAD ने तो आपको ध्यान रखना है next है Ronnie Roy ये थे photojournalist इनका हो गया है निधन कौन थे photojournalist थे ये Ronnie Roy next है Saudi Arab ने नवालिकों को सजाय मौत ना देने की घोशना की है तो आपको पता है Saudi Arab में बहुत ही कठोर सजाये दी जाती है लेकिन अभी-भी कुछ टाइम से चेंज कर रहा है Saudi Arab अपनी इन कठोर कानूनों को तो इसके तहद इसने एक नवालिकों को फांसी ना देने की घोशना की है next है अभी-भी Facebook ने ग्रूप वीडियो चैट के लिए Messenger Room नाम का एक नया feature launch किया है तो इस feature का नाम है Messenger Room इसमें कितने लोग जुट सकते हैं 50 next है banking उद्यो को 6 महिने के लिए जन उपयोगी सेवा घोशित किया गया है इसके तहद क्या होगा करमचारी जो है जो जन उपयोगी सेवा होती है उसके उसमें हर्ताल नहीं कर पाते हैं करमचारी उस जन उपयोगी सेवा के next है IIITM केरल ने COVID-19 अनुसंधान के लिए विलोकना नाम से एक सर्च इंजन शुरू किया है विलोकना एक संस्कृत बढ़ है इसका अर्थ है खोजना next है help me app इसे लौश किया है हर्याना सरकार ने next है सेनाम पर सबसे अधिक खर्च करने वालों में अमेरिका है नंबर वान चाइना है नंबर टू और अपना देश भारत है नंबर तीन पर next है Indian Rating and Research ने वित वर्ष 2021 में भारत की GDP 1.9% रहने का अनुमान लगाया है next है अमेरिका वैग्यानिक सर्वेक्षण ने चंद्रमा का पहला भू वैग्यानिक डिजिटल नक्षा जारी किया है तो आपने ध्यान रखना है पहला भू वैग्यानिक डिजिटल नक्षा है ये चंद्रमा का और किसने लाँच किया है अमेरिका वैग्यानिक सरवेक्षण है एक इंपोर्टन चीज चंदर मिशन जो नासा ने चलाया है उसका नाम है अल्डनिस नेक्स है बीचे मिश्रा एक प्रतिष्ठित लेखक हैं जिनका हो गया है अभी अभी निधन ये क्या करते थे ये स्क्रिप्ट राइटर थे स्क्रिप्ट लिखते थे ड्रामा की जो सीरियल्स होते हैं उनकी नेक्स है भारत ने बांगलादेश को अभी अभी हाइड्रो क्लोरो क्वीन टैबलेट्स और पचास हजार पचास हजार सर्जिकल दस्ताने भेंड किये हैं ये ब्रिक्ष नहीं है ब्रिक्स है बी आर आई सी एस तो जो ब्रिक्स है इसकी बैठक में विदेश मंतरी एस जैशंकर हमारे विदेश मंतरी है एस जैशंकर इन्होंने किया है भारत का प्रतिमी धित्व ब्रिक्स की बात करें तो ब्रिक्स में ब्रिटेन, रसिया, इंडिया, चाइना और सौथ अफरीका पांच देश हैं सबसे अंत में चुड़ा था 2010 में सौथ अफरीका तो आपने ध्यान रखना है 2010 से पहले इसका नाम ब्रिक था अभी ब्रिक्स है और इसमें पांच सदस्च देश हैं नेक्स है सरकारी अस्पतार नेक्स है एरटेल ने अभी अभी समझोता किया है नोकिया के साथ किसलिए नेटवर्क कपैसिटी बढ़ाने के लिए आपको पता है एरटेल का नेटवर्क जो आजकल जियो ही चाया हुआ है चारों तरफ तो एरटेल ऐसे में अपने नेटवर्क को सुधारने की कोशिश कर रहा है तो अपनी कपैसिटी को बढ़ाने के लिए नोकिया के साथ इसने समझोता किया है नेक्स है पंजाव पस्चिम बंगाल इसमें COVID-19 प्रबंदन के लिए एक कविनेट समिती का अगठन किया गया है तो अपने आप में इंपोर्टेंट हो जाता है ये कविनेट समिती बनाई गई है COVID-19 प्रबंदन के लिए किसने पस्चिम बंगाल में पस्चिम बंगाल में एक शहर है कुलकता जो बसा है हुगली नदी के किनारे तो आपको ध्यान रखना है हुगली नदी के किनारे है कुलकता शहर नेक्स है पिच ब्लैक 2020 ये था एक युधा अभ्यास जो होना था भारत और आस्ट्रेलिया की एर फोर्स के बीच लेकिन हो गया है रद हमारे जो एर फोर्स के चीफ है वो हैं RKS बधोरिया तो आपने इसको भी रियान में रखना है नेक्स है पाकिसान क्रिकेट बूर्ड ने ब्रहस्टाचार के लिए तीन साल का प्रतिवंद लगा दिया है उमर अक्मल के उपर नेक्स है सार्क के स्वास्थ्य मंत्रियों के समेलन की मेजवानी पाकिसान की है चलते हैं आगे तीस एपरिल के एक रंट अफियर्स उन्तिस एपरिल को मनाया गया इंटरनेशनल डांस दे इसको मनाता कौन है इसको मनाता है यूरैस को आई आई टी भुवनेश्वर ने UVC Sanitizer Medical Equipment को Sanitize करने के लिए लांच किया है विक्सित किया है ये इसको दिखो जो जैसे PPE कीट है या अदर जो टूल्स हैं जिनको डॉक्टर्स यूज करते हैं उनको Sanitize किया जाएगा इसके द्वारा एक कमरे में UVRASE को डाला जाएगा और वहाँ पे जो ये Equipments हैं ये 15 मिनट में Sanitize हो जाएंगे Next है एक Singer है Troy Snail इनका अभी-अभी निधन हो गया है तो आपने ध्यान रखना है Troy Snail कौन थे ये थे Singer अभी-अभी वालिवूड एक्टर इर्फान खान और रिशी कुमार इनका भी निधन हो गया है इर्फान खान को 2011 में मिला था पदमश्री तो आपने ध्यान रखना है इर्फान खान इनको कब मिला था पदमश्री मिला था 2011 में Next है बिश्व मुक्यवाजी Championship की मेजवानी भारत करने वाला था लेकिन अब दे दी गई है सर्विया को क्यूं दे दी गई है क्यूंकि भारत की इनकी जो कंडिशन सी उनको फुल्फिल नहीं कर पाया तो ये सर्विया को चली गई है International Boxing Association की सापना हुई थी 1946 में और इसका Headquarter है Switzer Land में Last है Slide ये इसमें हम जो करेंगे Current Affairs Hoodco के नए CM बन गए है Shivdaas Meena और Hoodco की फुल फॉर्म है Housing and Urban Development Corporation Limited तो आपने ध्यान रखना है इसके CMD बन गए है Chief Managing Director Shivdaas Meena Next है Axis Bank ने Max Life Insurus में 29% हिस्सेदारी खरीदने की घोशना की है तो ध्यान रखिएगा Axis Bank ने की है घोशना Max Life Insurus में 29% हिस्सेदारी खरीदने की Share खरीदने की Max Life Insurus का Headquarter है नए दिल्ली में तो इसको भी आपने ध्यान रखना है Next हमारे बास Mumbai High Code के Chief Justice बन गए है दिपांकर दत्ता तो आपने ध्यान रखना है इसको भी Next है Britain के वित मंतरी है Rishi Sunag तो इनको इनोंने Bounce Back Rain योजना का अरावरन किया है ले और दिल्ली में Anti PC द्वारा चलाई जा रही है Hydrogen Indhan Car और Buses ये परियोजना शुरू की है Anti PC ने तो आपको इसको दिहान रखना है कहां चलाई जा रही है दिल्ली और ले में Pollution कम होगा इनसे भारत ने ADV के साथ 1.5 million dollar rate के लिए रिन है रिन के लिए समझोता किया है ADV देगा भारत को 1.5 million dollar का रिन तो आज के लिए इतना ही हमने चार वीडियो से पूरे किये April मंत के सारे current affairs आगे भी चैनल के साथ जुड़े रहेगा आगे की updates पाने के लिए मैं डेली एक या तो English की या फिर Social Studies की एक वीडियो डेली अपलोड करता हूँ और साथ मैं बीकली एक Modern History का भी Lecture मैं डेलीवर करता हूँ यहाँ पे तो बने रहेगा चैनल के साथ फिर से मैं बोलना चाहूँगा आपको सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और लाइक और शेयर कीजिएगा वीडियो जो को और अगर पसंद नहीं आती है तो शौक से डिसलाइक कीजिएगा थैंक यू स्टे होम स्टे सेफ